नमस्कार दोस्तों, Dear Mathematician आपका स्वागत है। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो क्लास टेंथ के मैथ के एक्सरसाइज बारह पॉइंट थ्री के क्वेश्चन नंबर सात है और चैप्टर का नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। तो यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। यहाँ देखिए क्वेश्चन में दिया गया है कि आकृति बारह पॉइंट टू फाइव में A B C D भुजा चौदह सेंटीमीटर वाला एक वर्ग है। A B C और D को केंद्र मानकर चार वृत्त इस प्रकार खींचे गए हैं कि प्रत्येक वृत्त तीन शेष वृत्तों में से दो वृत्तों के बाह्य रूप से स्पर्श करता है। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ देखिए क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि A B C D चौदह सेंटीमीटर भुजा वाला जो है एक वर्ग है और ये A B C D को केंद्र मानकर जो है ये A B C D को जो है केंद्र मानकर क्या किया है, चार वृत्त इस प्रकार खींचा गया है कि प्रत्येक वृत्त मतलब ABCD को जो है केंद्र मानकर चार वृत्त इस तरह से खींचा गया है कि प्रत्येक वृत्त प्रत्येक वृत्त मान लीजिए कि ये वृत्त प्रत्येक में से एक वृत्त ये है तो प्रत्येक वृत्त तीन शेष वृत्तों ए एक दो तीन तीन शेष वृत्तों में से दो वृत्तों को बाह्य रूप से स्पर्श करता है। मतलब ये वृत्त जो है इन दोनों वृत्तों को जो है बाहरी रूप से जो है क्या करता है, स्पर्श करता है। तो जो हमें इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना होगा। अब देखिए क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि बाह्य रूप से स्पर्श, तो यहाँ पर समझ लीजिए थोड़ा। यहाँ देखिए ये जो है बाह्य रूप से स्पर्श है, इसको अगर यहाँ से कोई दूसरा वृत्त जो है इसको स्पर्श करता है तो ये जो है क्या हुआ, बाह्य रूप से स्पर्श हुआ। एक होता है आंतरिक स्पर्श, तो ये जो है इस टाइप से होता है आंतरिक स्पर्श। यहाँ देखिए ये जो है इसको आंतरिक स्पर्श कर रहा है, मतलब अंदर से इस वृत्त को जो है ये वृत्त स्पर्श कर रहा है। तो ये क्या हो गया, बाह्य स्पर्श, बाह्य स्पर्श, और ये जो है क्या हो गया, आंतरिक स्पर्श, आंतरिक स्पर्श। तो चलिए अब इसको हल करते हैं। तो यहाँ देखिए जो क्वेश्चन पहले दिया गया इसको लिख लेते हैं। तो हल दिया गया है कि दिया गया है कि वर्ग ABCD का भुजा बराबर भुजा बराबर कितना है, तो चौदह सेंटीमीटर। तब जो है उसका क्षेत्रफल क्या होगा, तब वर्ग ABCD का क्षेत्रफल, ABCD का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, तो चौदह सेंटीमीटर का होल स्क्वायर, मतलब भुजा स्क्वायर, मतलब वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, तो भुजा स्क्वायर। तो चौदह का स्क्वायर कितना होता है, तो एक सौ छियानवे, तो इसको हम सकते हैं एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए इसके बाद जो है प्रत्येक वृत्त का त्रिज्या क्या होगा, तो प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या, प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या बराबर, अब देखिए यहाँ पर जो है ए बी का लेंथ कितना है, ए बी का जो टोटल लेंथ है वो कितना है, तो चौदह सेंटीमीटर का है। अब देखिए यहाँ पर जो है ये स्पर्श बिंदु जो है वो जो है चौदह सेंटीमीटर का है, आधा है, मतलब ये जो चौदह सेंटीमीटर का है इसके आधी दूरी पर क्या है, ये स्पर्श बिंदु है। तो ये जो है कितना सेंटीमीटर होगा, सात सेंटीमीटर का, और ये भी जो है कितना का होगा, सात सेंटीमीटर का। अगर देखिए ये जो थोड़ा भी कम बेसी अगर होगा, मतलब ये मान लीजिए छः होगा और ये मान लीजिए आठ होगा, तब जो है ये वर्ग बनेगा ही नहीं। तो यहाँ पर जो है सबका त्रिज्या सेम है, इसीलिए जो है वर्ग बन रहा है। अगर सबका त्रिज्या सेम नहीं रहता तब जो है वर्ग नहीं बनता।
तो प्रत्येक वृत्त का त्रिज्या कितना होगा, तो चौदह सेंटीमीटर बटा दो कितना होगा तब सात सेंटीमीटर। अब देखिए यहाँ पर जो है इस वृत्त का जो है त्रिज्या कितना आ गया, तो सात सेंटीमीटर आ गया। अब देखिए हमें क्या निकालना है, तो इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। क्या निकालना है, तो इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो हमें जो है इस बाहरी वृत्त के पार्ट से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें जो है किससे मतलब है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का मतलब है, मतलब कोने में जो त्रिज्यखंड है उससे मतलब है हमें। तो क्या करेंगे हम, प्रत्येक प्रत्येक त्रिज्यखंड त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर बराबर क्या होगा, तो पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री। त्रिज्यखंड का जो है फॉर्मूला यही होता है। अब देखिए यहाँ पर जो है थीटा का मान कितना है, तो नब्बे डिग्री, और हम लोग जानते हैं कि वर्ग का जो है प्रत्येक कोण कितना होता है, तो नब्बे डिग्री का होता है। तो चलिए अब सबका मान उठाते हैं। पाई का मान कितना लेना है, तो बाईस बटा सात गुने आर का मान कितना निकाले हैं, तो सात सेंटीमीटर, तो सात गुने सात, थीटा कितना दिया गया है, तो नब्बे डिग्री बट्टा तीन सौ साठ डिग्री। तो ये थीटा जो है पहले ही वर्ग के कारण निकला हुआ है, या फिर ये जो त्रिज्यखंड आपको दिख रहा है ये जो है चतुर्थांश भी है। चतुर्थांश क्या होता है कि ये जो है एक चाप और दो त्रिज्या से मिलकर बनता है, लेकिन इसमें जो है त्रिज्याओं के बीच में जो कोण होता है वो नब्बे डिग्री का होता है, तो इसे हम चतुर्थांश बोलते हैं। अब यहाँ देखिए नौ चौक छत्तीस, एक सात से सात कट गया, ये दो से क्या होगा ग्यारह, तो क्या बच गया ग्यारह गुने सात बट्टा दो, तो इसको हम लिख सकते हैं सतहत्तर बट्टा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर जो है प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना आया है, तो सतहत्तर बटा दो। इसका मतलब जो है इसका भी सतहत्तर बटा दो, इसका भी सतहत्तर बटा दो, इसका भी सतहत्तर बटा दो और इसका भी जो है सतहत्तर बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर आया है। अब देखिए यहाँ पर जो है ऐसा क्यों आया है, प्रत्येक का जो है सेम क्यों आया है, तो इसके लिए जो है यहाँ देखिए, ये देखिए त्रिज्या और इसका बीच का कोण क्या है, सबका सेम है, तो इसीलिए जो है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल भी क्या आया है, सबका सेम आया है। तो चलिए अब चारों त्रिज्यखंड त्रिज्यखंड के क्षेत्रफलों का योग, क्षेत्रफलों क्षेत्रफलों का योग क्या होगा, तो चार गुने सतहत्तर बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ देखिए दो दूनी चार, तो क्या होगा सात नौ चौदह हासिल एक, सात नौ चौदह एक पंद्रह, यहाँ देखिए ये जो है दो है, तो चारों त्रिज्यखंडों के क्षेत्रफल का योग कितना हो गया, तो एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर जो है किन चारों की बात हो रहा है, तो इसका, इसका, इसका और इसका। अब इसके बाद जो है हमें क्या चाहिए, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल चाहिए, मतलब इसका क्षेत्रफल चाहिए। तो वो निकलेगा कैसे, तो अगर हम वर्ग के क्षेत्रफल में से इन चारों को अगर निकाल देते हैं, इन चारों त्रिज्यखंड को अगर निकाल देते हैं, तब जो है क्या बच जाएगा, तो इसका क्षेत्रफल, मतलब इन चारों का मतलब कहने का मतलब इन चारों त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल को घटा लेते हैं, तब जो है किसका क्षेत्रफल आएगा, तो इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल आएगा। तो चलिए निकालते हैं। अतः अतः छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, तो वर्ग वर्ग ABCD का क्षेत्रफल, ABCD का क्षेत्रफल माइनस चारों त्रिज्यखंड त्रिज्यखंड के क्षेत्रफलों का योग, क्षेत्रफलों का योग। अब देखिए यहाँ पर जो है वर्ग का क्षेत्रफल क्या निकाला है, तो एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर, तो यहाँ पर लिख लेते हैं एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर माइनस चारों त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या निकाले हैं, तो एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, मतलब चारों त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल का योग क्या निकाले हैं, तो एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर जो है जब इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर जो है इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या आ गया, तो बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये जो है अपना आंसर है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको जो है इस क्वेश्चन का सोल्यूशन बहुत ही अच्छा सा समझ में आया होगा। तो अभी के लिए इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।